नमस्कार संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Magnet Brains Hindi Medium पर। मैं पंकज तिवारी, जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं बहुत जल्द आपके लिए अनुवाद भाग 3 लालन गीत का लेकर के आऊंगा, तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं लालन गीत का अनुवाद भाग 3। आप लोगों ने अनुवाद भाग 1 2 पढ़ लिया, जिस जिसने पढ़ लिया है मुझे कमेंट सेक्शन में दे दें और वीडियो को लाइक करें, जल्दी से अपने दोस्तों तक शेयर करें। इतना काम तो अपने को डेली करना ही होता है, तो वो हम लोग जल्दी से कर लें। आप सभी को मालूम है कि भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म Magnet Brains है जो आपको 100% फ्री एजुकेशन दे रहा है। 100% फ्री एजुकेशन के साथ साथ Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है दो प्लेटफॉर्म, एक तो Magnet Brains English Medium और Magnet Brains Hindi Medium. English Medium पर केजी से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक की संपूर्ण कक्षाओं का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल और बिल्कुल फ्री, और हिंदी मीडियम पर कक्षा छठवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक का Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, इन सभी बोर्डों का पाठ्यक्रम बिल्कुल और बिल्कुल फ्री दिया जाता है। तो फिर देर किस बात की, चैनल को करिएगा सब्सक्राइब और वीडियो को करिएगा लाइक। और मैं आपको बताऊं कि Magnet Brains कक्षा छठवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के नोट्स भी प्रोवाइड कराता है। वो नोट्स जो आपकी परीक्षा में बेहतर से बेहतर नंबर लाने में आपकी मदद करेगा। तो नोट्स की जानकारी जरूर लीजिएगा। कैसे मिलेगी, लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे जाएंगे तो ई नोट्स और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी, ध्यान रखेंगे। चलिए आगे बढ़ेंगे। हमारी क्लास रहेगी कक्षा सातवीं संस्कृत lalanगीतम् त्रयोदशः पाठा अनुवाद भाग 3। अनुवाद भाग 3 को पढ़ेंगे हम लोग, ठीक। तो हम लोग कहां तक पहुंच गए थे आप लोगों को मालूम है कि जंगल में, घने जंगलों में शुरू से उन्होंने लिया कि सूर्य का उदय होता है और पृथ्वी हंसती है, कमल खिलते हैं, पक्षी कूंजते हैं, फिर वृक्ष पर नए नए पत्ते पत्ते उगते हैं, नौका चलती है, नाव तैरती है नदियों में, और पक्षी और अनेक प्रकार के वहां पर क्या है, फूल खिले हुए हैं, उन पर कीट पतंग उड़ रहे हैं। फिर इसके बाद उन्होंने कहा कि अब तो घने जंगल में बाघ की गर्-, गर्जना हो रही है और सिंह की दहाड़ हो रही है। इस प्रकार से हम लोगों ने पढ़ लिया था। आगे के श्लोक देखो भैया, सातवें नंबर का, जल्दी से आगे देखें। सातवें नंबर के श्लोक में लिखा है हरिणोयम, हरिणोयम खादति नवघासम, ठीक है ना, और सर्वत्र च पश्यति सविलासम, ठीक। अब देखना यहां से, अब यहां पर उन आप लोगों ने पूरी प्रकृति का चित्रण देखा और इसमें देखो चित्र को देखते हुए उन्होंने क्या कहा, क्या कहा, क्या कहा जल्दी से कि हरिणोयम खादति नवघासम, हरिणोयम खादति नवघासम, सर्वत्र च पश्यति सविलासम, हरिणोयम खादति नवघासम। अब जो हिरण है, जो हिरण है, ठीक है ना, बनते तो नहीं है हिरण, लेकिन कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। हिरण बनते नहीं हैं लेकिन फिर भी कोशिश कर रहे हैं। ऐसे, ठीक है, ज्यादा नहीं बन रहे हैं, ऐसे ही बना बस, थोड़ा थोड़ा लग रहा है हिरण जैसा कि नहीं, बताओ जल्दी से, लग रहा है। अब ये हरी हरी घास को खा रहे हैं, कैसी खा रहे हैं? हरी हरी घास को, हरी हरी घास को खा रहे हैं। ये हरी हरी घास को क्या कर रहे हैं? खा रहे हैं। अब देखो यहां से उन्होंने क्या किया, हरिणोयम खादति नव घासम, नई नई घास को, हरी हरी घास को कौन खा रहे? हिरण आदि खा रहे हैं। और क्या, सर्वत्र च पश्यति सविलासम, सर्वत्र सभी जगह दिखाई देते हैं, देख रहे हैं, सविलासपूर्ण मनोरम चित्र को, दृश्य को दिखाई दे रहे हैं। और इस प्रकार से वो देखें, हरिणो हरिणा प्लस अयम हरिणो यम, यहाँ विसर्ग संधि हो गई। खादति खादतः खादंती, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन हो गया। नवघासम नई नई घास, सर्व प्लस अत्र बराबर सर्वत्र, तो सर्वत्र बन गया। पश्यति पश्यता पश्यन्ति, तो यहाँ लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप हो गया, ठीक है। फिर यहाँ अन्वय को देखें, अयम हरिणः नवघासम खादति, यह हिरण क्या कर रही है? नए घास को खा रही है। सर्वत्र च सविलासम पश्यति, और सभी जगह विलासपूर्ण देखता ही दे रहा है, ठीक है। फिर इसके बाद देखें शब्दार्थों पर खादति, खादति का मतलब खाता है और नव का मतलब होता है नई, सर्वत्र का मतलब चारों ओर, साविलासम का मतलब विलास पूर्वक, पश्यति का मतलब देखता है, पश्यति का मतलब देखता है। तो यहां पर हिरण आदि क्या कर रहे हैं? घूम रहे हैं। और हिरण घूमने के बाद यहां पर देखिए क्या क्या कर रहे हैं ये हिरण, ये हिरण क्या कर रहे हैं? घूम रहे हैं। और क्या हो रहा है? और क्या हो रहा है? चलिए चलो भैया, चलो चलो इसी को रख लेते हैं, इसी को रख लेते हैं, ठीक है ना। ये है, ये हिरण घूम रहा है, यह हिरण नई घास को खा रहा है। किसको खा रहा है? नई घास को खा रहा है तथा चारों ओर विलास पूर्वक देखता है। चारों तरफ देख भी रहा है कि कोई आ तो नहीं रहा, कि उधर शेर गरज रहा है और उधर वो बाघ गरज रहा है और शेर दहाड़ रहा है, ऐसा तो नहीं कि कोई आ रहा हो। आप लोगों ने हिरण आदि के वीडियोस देखे होंगे, बहुत डरता है, ठीक है ना। तो हिरण दौड़ रहा है। फिर इसके बाद चौथे नंबर का, अब चौथे ना ऊंट नहीं बनना है, इसमें ऊंट आ गया है, उष्ट्रः, ठीक है, ध्यान रखें। तो इसमें देखो उन्होंने कहा उष्ट्रः तुंगः मंदम गच्छति पृष्ठे प्रचुर भारम निवहति। अब ऊंट देखिए उन्होंने क्या क्या दिया, अरे उष्ट्रः तुंगः मंदम गच्छति, उष्ट्रः तुंगः मंदम गच्छति, पृष्ठे प्रचुरम भारम निवहति। ठीक, उष्ट्रा मतलब ऊंट, तुंगम माने ऊंची, उसके कुबड़ होता ना वो, मंदम, ठीक है ना, ऊंट ऊंचा होता है, लंबा होता है और ऊंचे ऐसे उसके ऐसे पीठ पर पीछे क्या होता है, कुछ कुबड़ टाइप का होता है, इस वजह से वो क्या है, उष्ट्रा तुंगम मंदम गच्छति, धीरे धीरे गच्छति माने जाता है, बहुत धीरे धीरे चलता है ऊंट। फिर क्या, पृष्ठे पीठ पर, प्रचुरम बहुत ज्यादा प्रचुर मात्रा में, भारम निवाहती भार को लिए हुए, वजन को लिए हुए ढो रहा है। ठीक, तो उष्ट्रः तुंगः मंदम गच्छति पृष्ठे प्रचुरम भारम निवहति। और ऊंट तो क्या कर रहा है, भारी वजन को लेकर के चल रहा है, धीरे धीरे चल रहा है। उष्ट्रा में प्रथमा का एक वचन, तुंगा में प्रथमा का, जैसे बालका वैष्टे उष्ट्रा तुंगा, मंदम में द्वितीया और गच्छति गच्छता गच्छन्ति लटलकार का एक वचन रूप। पृष्ठे जैसे बालके, सप्तमी का एक वचन, प्रचुरम भारम निवहति, तो यहां पर भी लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन। अन्वय देखें, तुंगा उष्ट्रः मंदम गच्छति और सा पृष्ठे प्रचुरम भारम निवहति, सा पृष्ठे सा पृष्ठे प्रचुरम भारम निवहति। यहां पर शब्दार्थ देखिएगा, शब्दार्थ में क्या दिया हुआ है, शब्दार्थ में क्या दिया है देखिए यहां पर, उष्ट्रा मतलब ऊंट, मंदम का मतलब धीरे धीरे, पृष्ठे का मतलब पीठ पर, तुंगा का मतलब ऊंचा, गच्छति का मतलब जाता है, निबहाती का मतलब ढोता है। भार को ढो रहा है कौन? उष्ट्रः, ऊंट भार को ढो रहा है, भार को ढोने में वहन हो रहा है, चल रहा है। ऊंचा ऊंट धीरे धीरे चलता है, वह पीठ पर बहुत भार ढोता है, बहुत भार ढोता है। ऐसे धीरे धीरे वह भार को ढोते हुए आगे बढ़ रहा है। फिर क्या? फिर आगे अगले नंबर के श्लोक पर चलेंगे। फिर क्या देखो, घोटक राजा क्षिप्रम धावती, घोटक राजा क्षिप्रम धावती, धावन समये किमपि न खादति, किमपि न खादति। अच्छा, प्रयास करूं क्या? प्रयास करूं? नहीं करना है, आप लोग हंसोगे, मुझे नहीं करना, बनेगा नहीं तो हंसोगे ना आप लोग, ठीक है ना। चलो अब घोड़े का नहीं बना रहे हैं। अरे देखो उसने क्या कहा, अरे घोटक राजा क्षिप्रम धावती। अच्छा, कितने लोग चाहते हैं कि बनाऊं मैं चित्र? अच्छा नहीं बनेगा बात अलग है, कितने लोग चाहते हैं? जल्दी से कमेंट के माध्यम से वीडियो को लाइक करके आप लोग बताएं मुझे कि कितने लोग चाहते हैं कि मैं घोड़ा बनाऊं। यहां पर देखो घोटक राज आया है तो घोड़ा तो बनाना पड़ेगा, ठीक। वो कह रहे हैं कि घोटक राजा क्षिप्रम धावती। जो जो बन रहा है तो मैं बना रहा हूं, जो नहीं बन रहा है तो आप लोग भी तो बनवा सकते हैं ना, थोड़ा हेल्प करें। आप लोग कौन कौन अच्छा चाहता है तो मुझे कमेंट सेक्शन के माध्यम से दो। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों को शेयर करिए, ठीक है ना, करना पड़ेगा ना आपको। तो आप लोग जितना करेंगे तो उस प्रकार से मैं आप देखूंगा कि कितने लोग चाहते हैं मैं घोड़ा बनाऊं। अच्छा नहीं बनेगा, वो पता चला घोड़े जैसा बनाया और बन गया गधा, तो आप लोग हंसोगे, हंसोगे कि नहीं हंसोगे? तो घोटक राजा क्षिप्रम धावती, घोटक राज, घोटक घोड़े का पर्यायवाची है, अर्थात घोड़ा क्या कर रहा है, क्षिप्रम धावती, बहुत तीव्र गति से दौड़ रहा है। और धावन समय किमपि न खादति, दौड़ते समय वह कुछ भी नहीं खाता है। घोड़ा कभी दौड़ते समय कैसे खाएगा, दौड़ रहा है तो कैसे खाएगा, इसलिए घोटक राजा क्षिप्रम धावती धावन समय किमपि न खादति, कुछ भी नहीं खा रहा है, कुछ भी नहीं खाता है। ठीक, तो घोटक राज मतलब घोड़ा, क्षिप्रम माने तीव्र गति से, धावती माने दौड़ता है, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन, धावन समय दौड़ते समय, धावन मतलब दौड़ना, समय माने समय, तो यहाँ षष्ठी सप्तमी विभक्ति का एक वचन, किम अपि माने कुछ भी, कुछ भी ना माने नहीं, खादति खादता खादंती, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है, तो उन्होंने कह दिया दौड़ते समय कुछ भी नहीं खाता है। अन्वय देखें, घोटक राजा क्षिप्रम धावति सा धावन समये किमपि न खादति, वह दौड़ते समय कुछ भी नहीं खाता है। यहां देखिए शब्दार्थ देखिए, घोटक राजा का मतलब घोड़ा और धावती का मतलब दौड़ता है, किमपि का मतलब कुछ भी, क्षिप्रम का मतलब शीघ्र, धावन का मतलब दौड़ने के, और खादती माने खाता है, खादती का मतलब खाता है। चलिए इसका अर्थ देखिएगा, अर्थ देखें, घोड़ा शीघ्र दौड़ता है, वह दौड़ते समय कुछ भी नहीं खाता, वह दौड़ते समय कुछ भी नहीं खाता, कुछ भी नहीं खाता, क्यों खाएगा भाई। चलिए आगे देखें, इसके बाद अब दस नंबर का, दस नंबर का श्लोक है और हमारा अंतिम श्लोक है, ध्यान रख लेना। ठीक, इसमें देखें, इसमें क्या लिखा, पश्यत भल्लूकम भल्लूकम इमं करालम नृत्यति थथथै थतथै कुरु करतालम, थत थई थत थई थत थत थई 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 था, देखा है ना, ता ता थई ता ता थई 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 था, ता ता थई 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 था, ऐसे नचते हैं ना, कैसे भालू नचते हैं, थई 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 थई, भालू ऐसे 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 करता करता है ना। चलिए तो यहां देखें, पश्यत भल्लूकम इमं करालम, पश्यत मन दिखाई देता है, देखो कैसे, अरे पश्यत भल्लूकम इमं करालम नृत्यति थत थई कुरु करतालम, पश्यत भल्लूकम इमं करालम नृत्यति थत थई कुरु करतालम। ठीक है ना। अब यहां पर पश्यत मन दिख रहा है, दिखता है, दिखता है, ठीक है ना, देख रहा है क्या, भल्लूकम भालू, भालू को देखते हैं, इमं करालम भयंकर दिखाई दे रहा है, काला काला भालू, ऐसे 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 ऐसे, भालू भी नहीं बनता, भालू भी नहीं बनता, भालू भी नहीं बनता ऐसे, लेकिन उसके ऐसा ऐसा मुंह रहता है, ऐसा ऐसा मुंह रहता है, ऐसी भयंकर आंखें रहती हैं भालू की, ठीक है ना, ऐसा भयंकर सा रहता है, ऐसे रहता है, रहता है ना, दोनों हाथ ऐसे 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 रहते हैं, ऐसे कहाँ रहता भालू? हंसोगे ना, मुझे नहीं बनाना, हंसोगे आप लोग, ठीक है। पश्यत भल्लूक इमं करालम, दिखाई दे रहा है भालू भयंकर दिख रहा है, नृत्यति नाचता है, थत थई थत थई थत थई था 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 थत थई, ऐसे ऐसे नाचता है और ताली बजाता है, थत थत थई थई था। कुरु कर तालम, दोनों हाथों को बजा रहा है, थत थत थई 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 थई, कर तालम माने कर माने हाथ और तालम माने ताली, हाथ के द्वारा ताली बजाता है, थत थत थई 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 नृत्यति नाचता है। कौन? भल्लू का भालू, ठीक है। पश्यत यहां रूप लगा है, ठीक। भल्लूक यहाँ आपका ये पश्य धातु है, दृश्य धातु से पश्य बनता है। और भल्लुकम एवं करालम और नृत्यति लट लकार प्रथम पुरुष एक थतथई कुरु करतालम। फिर इसके बाद अन्वय देखें, इमं करालम भल्लुक पश्य थतथई नृत्यति करतालम और कुरु। और ये पूरा पाठ किसका है? संपदा, संपदानंद मिश्र जी का है ये पाठ। इन्होंने लालन गीत का वर्णन किया है, प्रकृति के चित्रण को लेकर के लालन गीत का वर्णन किया है, ठीक है। आगे देखें, अब यहां पर देखें शब्दार्थ। पश्यत का मतलब देखो, इमं इस, नृत्यति नाचता है, देखो इस भालू को, करतालम ताली, भल्लू भालू को, करालम भयानक, कुरु बजाओ, कुरु बजाओ, कुरु बजाओ। देखें सरल भावार्थ, इस डरावने भालू को, भयंकर भालू को देखो, यह थतथई नाचता है, तालियां बजाओ, तालियां बजाओ, तालियां बजाओ, नाच रहा है थत थई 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 था। आप भी बजा लो थोड़ा सा तालियां, वो तो ताली बजा के नाच रहा है, वो भी आपको कह रहा है कि तालियां बजाओ, ठीक है ना, थत थई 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 था। चलिए आगे देखें, और यहां पर हमारा हो जाता है ये पाठ को क्या, बिल्कुल और बिल्कुल समाप्त, पूरा हो जाता है। हम लोगों ने 10 के 10 श्लोक के लालन गीत के पढ़ लिए हैं और 10 में से आप लोगों को कितने याद हो गए हैं मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों तक शेयर करना है और ध्यान रखें जिन जिन दोस्तों तक ये लिंक नहीं पहुंची उन तक पहुंच भी जाना चाहिए। आप सभी को मालूम है कि भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म Magnet Brains है जो 100% फ्री एजुकेशन दे रहा है। 100% फ्री एजुकेशन के साथ साथ Magnet Brains प्रोवाइड कराता है दो प्लेटफॉर्म, एक तो Magnet Brains English medium, Magnet Brains Hindi medium. English medium पर केजी से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक की संपूर्ण कक्षाओं का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल और बिल्कुल फ्री दिया जाता है। और हिंदी मीडियम पर, हिंदी मीडियम पर आपको कक्षा छठवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक का Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, इन सभी बोर्डों का पाठ्यक्रम बिल्कुल और बिल्कुल फ्री देता है। तो फिर देर किस बात की है, जल्दी से जल्दी चैनल को करिएगा सब्सक्राइब और वीडियो को करिएगा लाइक। और आपको मैं बता दूं, Magnet Brains कक्षा छठवीं से लेकर के बारहवीं तक के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के नोट्स भी प्रोवाइड कराता है। वो नोट्स जो आपकी परीक्षा में बेहतर से बेहतर नंबर लाने में आपकी मदद करेगा। तो नोट्स की जानकारी लीजिए कैसे, लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाएंगे तो ई नोट्स और ई बुक्स इन दोनों की दोनों की पूरी की पूरी जानकारी वहां से प्राप्त हो जाएगी। ध्यान रखेंगे तो आप जल्दी से नोट्स की जानकारी ले लीजिएगा। फिर मिलते हैं अगली क्लास के साथ, तब तक के लिए जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।